हलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल नेचर ब्यूटी पे आज हम आपको बताएंगे एक अजीबो गरीब रहस्य भारत की कंकाल जील रूपकुंड इंडियास स्केलेटन लेक के बारे में दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आएं हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और नीचे रेड घंटी को भी दबा दे ताकि आपको हमारी अगली वीडियो का नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिले तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं रूपकुन जिसे मिस्ट्री लेक और स्केलेटन लेक के रूप में जाना जाता है यह भारत के उत्राखंड राज्ये में एक हाई एल्टिट्यूट पे मौजूद है यह त्रिशूल मासिफ की गोद में स्तित है हिमाले में स्तित जील के आसपास का छेत्र निर्जन है और एक अनुमान के तौर पर यह 5020 मीटर यानि की 16,470 फेट की उचाई पर मौजूद है जो चट्टानों से गिरे गलैशियर और बर्फ से ढके पहाडों से गिरा हुआ है रूपकुन एक लोगप्रिय ट्रेकिंग डेस्टिनेशन भी है दोस्तो जील का अकार काफी बड़ा है जो की लगभग 40 मीटर की एक गोल्ग अकार में फैला हुआ है इसका लगभग एरिया 1000 से 1500 मीटर वर्ग से भी अधिक फैला हुआ है और सर्दियों में इस जील का पानी ठंड की वज़े से पूरा जम जाता है इस जील की गहराई लगभग 3 मीटर है रूपकूट की पहचान केवल जील के किनारे पाए जाने वाले सैकडो प्राचीन मानव कंकालों की वज़े से ही किया जाता है दोस्तो बर्फ के पिगलने पर मानव कंकाल के अफशेश इसके तल पर दिखाई देते हैं पर इसके पीछे का राज कोई नहीं जानता कि ये इतने सारे कंकाल आए कहां से और ये एक रहसे ही बना हुआ था इन कंकालों के पीछे का रहसे आमतोर पर एक अर्थ पोरानिक घटना की और इशारा करते हैं लेकिन लंबे समय तक रहसे में डूबे रहने के बाद हाल ही कुछ वर्षों में शोद करताओं ने पाया है कि ये कंकाल तीर्थ यात्रियों के हैं जो नवी शताब्दी में अचानक आए प्राकृतिक हिंशक ओला वरिष्टी की वज़े से लोगों का एक बड़ा समू मारा गया जिनके अफशेश आज हमें इस जील में दिखाई देते हैं इन मानव अफशेशों के कारण ही इस जील को कंकाल जील कहा जाता है तो दोस्तो इस वीडियो में हमने आज जाना कि अपने भारत देश में भी कई सारे रहश्य दफन है जिन में से या एक रूप कुन जील है तो दोस्तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताए और आप अगर हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे ताकि आपको ऐसी जानकारी मिलती रहे थैंक यू दोस्तो